Welcome to my YouTube channel. तो गाइज़ आज जो है वो ट्वेंटी सिक्स ऑफ नवंबर को जो है वो JBT/D.EL.ED का जो टेट कंडक्ट कराया गया, उसमें जो है हम देखने जा रहे हैं साइकोलॉजी पोर्शन, थर्टी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और इसमें आपको जो है वो अप्रोप्रिएट जो है वो आंसर प्रोवाइड कराए जाएँगे। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो है, association between stimulus and response is known as. जो उद्दीपन और अनुक्रिया के बीच के साहचर्य है स्थापित होना, उसको क्या कहा जाता है? तो गाइज इसमें जो है आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उसको कंडीशनिंग यानी कि अनुबंधन कहा जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, learning design is emphasising in, जो अधिगम डिज़ाइन है वो किस पर डिपेंड करता है? तो वो निर्मितवाद यानी कि कंस्ट्रक्शन पर डिपेंड करता है। थर्ड क्वेश्चन है, जो आपका सांस्कृतिक और जैविक सामाजिक विकास का सिद्धांत किसने दिया था? वाइगोत्स्की ने। ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, स्मृति की कितनी अवस्थाएँ हैं? तो तीन होती हैं। नेक्स्ट है, पावलोव कहाँ के निवासी थे? तो ये रूस के थे, रशिया के। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, मैं जानता हूँ जल का रासायनिक सूत्र एच टू ओ होता है, किस स्मृति का उदाहरण है? तो गाइज ये सिमेंटिक मेमोरी का उदाहरण होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास है सेवन्थ नंबर क्वेश्चन, वाइगोत्स्की के बारे में बोला गया है अंतःक्रिया के लिए वो किस चीज़ का यूज़ करने की बात करते हैं? तो यानी कि सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, लैंग्वेज की बात करते हैं। गेस्टाल्ट का मतलब जो है वो बोला जाता है ये पूर्ण से अंश की तरफ चलता है, तो डी ऑप्शन होल या फिर पूर्ण हम बोल सकते हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, कौन से ग्रीक दार्शनिक है जिन्होंने कहा था कि अनुभव के द्वारा द्वारा जो है कि वो ज्ञान अर्जित किया जा सकता है? तो ये ग्रीक जो दार्शनिक थे अरस्तु, एरिस्टोटल जिन्हें कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है टेंथ नंबर क्वेश्चन, टेन, बुद्धि लब्धि या आईक्यू की अवधारणा जो है वो किसके थ्रू दी गई थी? Stern. Option number C correct answer हो जाएगा। इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, हु इन्वेंटेड इंट्रोस्पेक्शन मेथड, किसने दी है ये? विलियम वुंट ने, नाइनटीन जो ये इलेवन का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, मानसिक क्षमताओं के विकास को क्या कहा जाता है? Mental ability is known as संज्ञानात्मक विकास यानी कि cognitive development. Option number C correct हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, बालक का किस वर्ष तक की आयु में मस्तिष्क विकास होकर लगभग पूर्ण आकार प्राप्त कर लेता है? तो यहाँ पर जो है फाइव टू सिक्स जो है इसकी वन टू फाइव होती है, लेकिन इस तरीके की कोई ऑप्शन नहीं बताई गई है, तो यहाँ पर डायरेक्ट जो है नियर बाय फाइव के जो है ऑप्शन सिक्स है, इसीलिए बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, फ्रायड के अनुसार आईईडी यानी कि इद का आधार किसे मानेंगे? तो इद का जो आधार है गाइस वो प्लेयर प्रिंसिपल को माना जाता है, और अगर यहाँ पर ईगो पूछा गया होता तो वो रियलिटी प्रिंसिपल पे होता, और सुपर ईगो अगर पूछा होता तो वो मोरालिटी प्रिंसिपल के ऊपर बेस्ड होता। जिन भी स्टूडेंट्स के आगे जो है वो साइकोलॉजी जिन भी एग्जाम में आनी है, मेडिकल नॉन मेडिकल किसी भी चीज़ की बात करें तो उनके लिए ये सारे क्वेश्चन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो वो उनको अच्छे से पढ़ के जाएँगे। नेक्स्ट है फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन, आत्मकेंद्रित स्वभाव के व्यक्ति डैश के व्यक्तित्व के होते हैं तो सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, खुद में जो होते हैं, यानी कि बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, अंतर्मुखी सिद्धांत। नेक्स्ट है सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, विकास कैसी प्रक्रिया है? तो ये एक निरंतर प्रक्रिया है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन में पूछा गया है मनोशारीरिक असमानताओं को क्या कहा जाता है? तो जो कोई भी डिफरेंस होता है उसको इंडिविजुअल कहते हैं, यानी कि सी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। एटीन नंबर क्वेश्चन है लघुकालीन, जिसे हम कहते हैं शॉर्ट टर्म मेमोरी, होल्ड करती है इन्फॉर्मेशन को, तो ये करती है ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड से कम, जो थर्टी सेकेंड से कम होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपकी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, एरिक्सन के सिद्धांत के अनुसार विश्वास बनाम अविश्वास की अवस्था किसमें आती है? तो ये आपकी जो है ज़ीरो से एक वर्ष में आती है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विगत अनुभवों की पुनः जागृति है, जो रिवाइवल पास्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं उनको फिर से जागृत करना है, तो उन्हें हम कहते हैं रिकॉल, यानी कि प्रत्यास्मरण। Twenty number one number question जो मैस्लो के सिद्धांत हैं यहाँ पर बताया गया है, अभिप्रेरणा यानी कि मोटिवेशन के बारे में इन्होंने बताया था। तो सबसे बाद में कौन सा आता है? तो सबसे बाद का जो क्रम है गाइस वो ऑप्शन नंबर सी आत्मसिद्धि की आवश्यकता जो है वो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जो ए ऑप्शन है वो हमारी सबसे पहले आता है और सी जो है सबसे बाद में आता है, यहाँ पे सबसे बाद का ही क्रम जो है वो पूछा गया था। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन, जो सिक्सटीन पर्सनैलिटी फैक्टर क्वेश्चनर है ट्वेंटी टू में पूछा गया है, ये सी सीरीज को हम जो है गाइस डिस्कस कर रहे हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो कैटल है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, समुद्र से तैरते हुए हिमखंड जो है मन की तुलना जो है की गई थी, किसने की थी ये? सिगमंड फ्रायड ने किया था, बर्फ की एक शिला के रूप में या हिमखंड के रूप में बताया था। नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, मनोविज्ञान के सिद्धांत यानी कि प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी जो एक बुक लिखी थी तो लिखी है विलियम जेम्स ने, सी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है twenty five number question, thyroid ग्रंथि नियंत्रित करती है तो वो मेटाबॉलिज्म को जो है वो कंट्रोल करती है, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सृजनात्मकता का वैज्ञानिक अध्ययन किसने शुरू किया? तो इसमें जो है वो करेक्ट ऑप्शन गाइज यहाँ पर बी नंबर हो जाएगा, ये 1950 में किया गया था गिलफर्ड ने, सृजनात्मकता का वैज्ञानिक अध्ययन scientific study of creativity JP Guilford ने की है। नेक्स्ट है twenty seven number question, father of experimental psychology के जो जनक हैं वो आएंगे विलियम वुंट, ए ऑप्शन आपके पास करेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट है ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन, आज के हमारे तीन लास्ट क्वेश्चन, क्रिया प्रसूत अनुबंधन ऑपरेंट कंडीशनिंग जो है वो किससे रिलेटेड है? स्किनर से, बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है twenty nine number question, ink blot test जो है वो किसने दिया था? रोशाक, यानी कि यहाँ पर रोशार्क जो है इनका नाम है, ये पर्सनैलिटी टेस्ट है इंक ब्लॉट टेस्ट। नेक्स्ट है थर्टी नंबर क्वेश्चन, आज का लास्ट क्वेश्चन, बालक के व्यक्तित्व अधिगम की अध्ययन की मनोवैज्ञानिक विधि है। The psychological method of individual study of a child, उसको क्या कहा जाता है? केस स्टडी कहा जाता है, जब हम उसके व्यक्तिगत अध्ययन की जो है वो स्टडी करते हैं, मनोवैज्ञानिक विधि जो है ये कहलाती है। तो I hope आप सभी के लिए ये जितने भी हम जो है वो क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं, ये सारे ही आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो इसी तरीके से जो है जितने भी अभी आगे जितने भी टैट होने वाले हैं उन सभी की जो है आप लोगों को इसी तरीके से जो सॉल्व आंसर की है मेरे चैनल पर मिल जाएगी और बिल्कुल ही ऑथेंटिक जो है वो सारे आंसर आप लोगों को बताए गए हैं, बिल्कुल ही अप्रोप्रिएट, ठीक है। अगर होगा भी तो एक आधे क्वेश्चन में आपका ऊपर नीचे हो सकता है, बाकी सभी क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल सही तरीके से बताए गए हैं। Thank you guys.